Hello dear friends, welcome back on my YouTube channel. तो अब गुड न्यूज़ आ रही है सामने। गुड न्यूज़, बासठ हज़ार भर्तियाँ आ गई है रीट के लिए, है ना? और जल्द ही सेकंड एंड firstgrade की भी आने वाली है। तो इंतज़ार मत करिए, जिसको लगना है वो अभी से मेरे साथ स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि कुछ ही चैप्टर हुए हैं अभी, तो तीन ही चैप्टर, आज तीसरा कंप्लीट हो जाएगा 11th का। सिलेबस आना है, अगर firstgrade टारगेट करें तो सिलेबस आना है, 55 क्वेश्चन आएंगे। किससे? सीनियर बेस पे। सीनियर बेस पे 55 क्वेश्चन आएंगे, 55 क्वेश्चन आएंगे यूजी बेस पे, और ओनली 10 क्वेश्चन आएंगे पीजी बेस पे। तो पहले हमें टारगेट ये दोनों करने हैं, ठीक है। तो ये टारगेट कर लेंगे हम, ठीक है। तो इसकी मोस्टली टर्म्स कुछ सब्जेक्ट में कुछ अलग नहीं होता, बस जैसे ये शब्द दे दिया तो इसी को डिफाइन करके आगे यूजी में बता देंगे, तो डरना नहीं है। पहले सीनियर बेस का सारा ख़त्म करेंगे, फिर उसके बाद में यूजी का ख़त्म करेंगे और firstgrade को टारगेट करेंगे। जो भी बच्चे firstgrade की तैयारी कर ले मेनली वो अपने सब्जेक्ट पे ध्यान दें, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, है ना। अगर सब्जेक्ट में अच्छे बन रहे हैं तो क्या करेगा फर्स्ट पेपर, पास मार्किंग बहुत है उसके अंदर, है ना। तो चलिए टॉपिक स्टार्ट करते हैं अपना। देखिए रह गई थी मोटा मोटी बात कि जो पश्चिम में बहने वाली नदियां हैं, पश्चिम में बहने वाली नदियां वो ये है, ठीक है। वन मिनट, ये कौन सी देखिए, गुजरात में कौन कौन सी है? गुजरात में सेतरुणी जी, भद्रा, ढाडर, साबरमती, माही। साबरमती मैन नदियां हैं, ठीक है। कहाँ बहती है? पश्चिम में बहती है, ठीक है। अब देखिए ये जो सेतरुणी जी नदी है कहाँ से निकलेगी? अमरावली, अमरावली गुजरात से, कहाँ? डल का हवा से, कहाँ से? अमरावली गुजरात डल का हवा से निकलेगी। फिर बात करते हैं भद्रा की। भद्रा कहाँ से? राजकोट, अनियाली, राजकोट अनियाली से। और ढाडर की बात करते हैं तो ढाडर निकलेगी पंचमहल घंटार गांव से। कहाँ से? पंचमहल घंटार गांव, ठीक है, पंचमहल पहाड़ियां हैं ना, वहाँ घंटाल गांव से निकलेगी। और इसका जल ग्रहण क्षेत्र क्या है? सत्ताईस सत्तर, सत्ताईस सत्तर किमी किलोमीटर, सत्ताईस सत्तर किलोमीटर किसका? ढाढर का। निकलती कहाँ से है? पंचमहल घंटार गांव से। साबरमती, माही मैन नदियां हैं, इनका जल ग्रहण क्षेत्र देख लीजिए। माही राजस्थान की भी इम्पॉर्टेंट नदी में आती है, ठीक है, एमपी से निकलती है ये। चौंतीस आठ सौ बयालीस, चौंतीस आठ सौ बयालीस वर्ग किलोमीटर, ठीक है। माही का जल ग्रहण क्षेत्र कितना है? चौंतीस आठ सौ बयालीस वर्ग किलोमीटर। और इसका साबरमती का इक्कीस छः सौ चौहत्तर, इक्कीस छः सौ चौहत्तर वर्ग किलोमीटर। बात करते हैं महाराष्ट्र की नदियां जो पश्चिम की ओर बहती है। वैतरणा, याद रखिए वैतरणा और वैतरणी दोनों नदियां अलग है, ये महाराष्ट्र में है, वो ओडिशा की साइड है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, कहीं वैतरणा देख के आप वैतरणी समझ के उसको ओडिशा में मत कर देना। तो वैतरणी नदी महाराष्ट्र में, कालिंदी, वेदती और शरावती। अब इनका थोड़ा देख लेते हैं, कहाँ से वैतरणा? नासिक, त्रिबंक, इतना ही याद रख लो, इतने से ही सब कुछ खत्म हो जाएगा। 670 मीटर की ऊंचाई से, ऊंचाई से बहती है। नासिक महाराष्ट्र में है, त्रिभंग पहाड़ियाँ 670 मीटर की ऊंचाई से बहती कौन? वैतरणा। बात करते हैं काल, आ, कालिंदी की, तो ये कहाँ से? वेलगांव, कालिंदी वेलगांव और करवाड़ की, करवाड़ की खाड़ी, क्या नाम है? करवाड़ की खाड़ी से निकलती है, खाड़ी से होकर मतलब यहाँ से निकलती है और यहाँ में, यहाँ बहती है, बेलगांव से निकलती है और यहाँ तक बहती है, इसके अंदर गिर जाती है मतलब। और इसका जलग्रहण कितना है? इक्यावन उन्यासी अस्सी, हाँ उन्यासी, सेवेंटी नाइन इंग्लिश में बोल लेते हैं, हिंदी में क्या दिक्कत है ना यार, बोल लो, बोल ले या उन्यासी, इक्यावन उन्यासी। और वेदती इम्पॉर्टेंट नदियाँ हैं, क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि अगर हम जैसे टॉपिक उठाते हैं यूट्यूब से भी उठा लेते हैं नदियों के बारे में, तो उनमें ये नहीं मिलता, किसमें है? सीनियर बेस में है। इसलिए मैं आपसे कह रही हूँ जो firstgrade की तैयारी कर रहे हैं वो प्लीज़ फॉलो करें, सब्सक्राइब कर लें चैनल। और डेली मैं ज्योग्राफी की वीडियो तो डेफिनेटली डालूंगी, इंग्लिश भी मैं पढ़ाती हूँ, लेकिन अभी टारगेट जैसे firstgrade को किया है तो इसकी तरफ ही चलेंगी और कहीं नहीं जाएंगे, ठीक है। देखिए शरावती की बात करते हैं, बीस उनतीस वर्ग किलोमीटर, वर्ग किलोमीटर बहती है, मतलब जल ग्रहण क्षेत्र है इसका। है कहाँ? हुबली धारियावाड़। कहाँ लिखूं, दिखता है क्या यहाँ पे? हुबली धारियावाड़, धारवाड़ सॉरी, ठीक है, हुबली में धारवाड़ तक बहती है, एक सौ इकसठ किलोमीटर बहती है, ठीक है। शरावती कहाँ है? महाराष्ट्र में। वेतरना, शरावती, कालिंदी और वेदती हुआ। गैर सोप्पा की बात करते हैं, एक जोग जलप्रपात है, ठीक है। फिर गोवा, मांडवी और जुआरी। देखिए ये मांडवी, नर्मदा और ताप्ती, मांडवी, नर्मदा, ये ये नदियां क्या है? एस्चुरी का निर्माण करती हैं। किसका निर्माण करती हैं? एस्चुरी का। एक और थी ना मान, ताप्ती, ठीक है, ताप्ती, ताप्ती किसका निर्माण करती है? एस्चुरी का निर्माण करती है, ठीक है। भारत की कौन सी नदियां एस्चुरी का निर्माण करती है? एस्चुरी क्या होता है? ज्वार, नंद, मुख। अब ये क्या होता है मैम? तो ये वो होता है जो आधा बंद, मतलब आधा बंद, ठीक है, खारे पानी से, ठीक है, आधा बंद खारा पानी से, और जहाँ सम, नदियों का ताज़ा पानी, नदियों का ताज़ा पानी समुद्र के खारे पानी से मिलता है, वो क्या होता है? ज्वार नद, ठीक है। तो ये समझ में आएगा। मांडवी कहाँ है? गोवा में। अब इसकी बात करते हैं, है कहाँ? गोवा में, ज्वारी गोवा में, बस और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है इसका, पता चल गया। अब बात करते हैं केरल की। भरत पूछा पूजा केरल की सबसे बड़ी नदी है, क्या? सबसे बड़ी। और दूसरी बड़ी नदी कौन सी है? पेरियार, ठीक है, ये दूसरी है सबसे बड़ी। तो इसका क्या है जल ग्रहण? तिरपन सत्तानवे। इसका क्या है? बावन तियालीस। तिरपन सत्तानवे किसका? भरत पूजा का। बावन तियालीस किसका? पेरियार का। फिर एक पांबा नदी है जो बेबानाद झील में बहती है, इसका कितना है? एक सौ सतहत्तर किलोमीटर। कितना है? एक सौ सतहत्तर किलोमीटर। और इसमें कुछ नहीं है। ये नदियां हैं वो क्या है? पूर्व में बहने वाली, पूर्व में बहने वाली। इस नदी को एक नाम और से जाना जाता है जिसका नाम है पोनांग, पोनानी। वन मिनट, सॉरी मिस्टेक होगी। ये हुबली धारवाड़ से वेदती बहती है, ठीक है, वेदती बहती कहाँ से? हुबली धारवाड़ से। और जो ये नदी है शरावती, ये कर्नाटक में बहती है। कहाँ? कर्नाटक में। कर्नाटक में सिमोंगा में बहती है, सिमोंगा में इतनी दूर बहती है, ठीक है। और ये वेदती हुबली धारवाड़ में बहती है। तो ये स्वर्ण रेखा, वैतरणी, ब्राह्मणी, ये कहाँ है? पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश की साइड बहती है ये नदियाँ, ठीक है, पूर्व में बहती हैं। तो पेनर का कितना है जलग्रहण? पिचपन दो सौ तेरह। पाला, पालार का कितना है? एक सौ, देखिए कितना ज़्यादा है इसका, एक सौ अठहत्तर सत्तर। कितना था क्या इसमें किसी का? पालार का कितना है? एक सौ अठहत्तर सत्तर। बारह सात सौ नवासी, बारह सात सौ नवासी वैतरणी का। स्वर्ण रेखा का उन्नीस दो सौ छियानवे, उन्नीस दो सौ छियानवे, उनचालीस हज़ार तैंतीस, उनचालीस हज़ार तैंतीस वर्ग किलोमीटर किसका है? ब्राह्मणी का, ठीक है। अब इसमें पश्चिम में बहने वाली नदियाँ हो गई और पूर्व में बहने वाली नदियाँ होगी। मेरे ख्याल से इसमें से कोई कंफ्यूजन नहीं है। फर्स्ट जो नदियों का टॉपिक में जाओगे उसमें ये नदियाँ नहीं बताई जाती क्योंकि नदियों का टॉपिक बहुत बड़ा है, है ना। तो ये देखिए मैंने इसके अंदर आपको कवर करवा दी है, मेन नदियाँ हैं ये, कोई दिक्कत नहीं है। अब बात करते हैं, एक दो वर्ड आए हैं यहाँ पे, नदी बहाव प्रवृत्ति क्या होता है। वर्ष पर्यंत नदी का बहने का जो प्रारूप होता है, क्या? वर्ष पर्यंत नदी का बहने का प्रारूप, बहने का प्रारूप क्या होता है? नदी बहाव प्रवृत्ति, ठीक है। अब देखो हिमालय की नदियाँ कैसी है? बारहमासी है। और प्रायद्वीप की कैसी है? वर्षा पे आधारित है, ठीक है। अब जल प्रवाह आयतन का माप कैसे होता है? एक होता है क्यूसेक्स और दूसरा होता है क्यू मैक्स, ठीक है। अब ये तो होता है क्यूबेक प्रति foot, cubic Q one minute, cubic foot, cubic foot प्रति, और ये क्या होता है? क्यूबिक मीटर, ठीक है, क्यूबिक मीटर प्रति सेकंड, क्यूबिक मीटर प्रति सेकंड, ठीक है, प्रति सेकंड।
ठीक है, एक क्यूसेक्स और क्यूमैक्स, दो इनके क्या होते हैं, जल ग्रहण को मापते हैं। किसको? जल ग्रहण को, जल प्रवाह को मापते हैं। क्या आया समझ में? जल का वितरण किससे होगा? इन दो माप से। जल का वितरण किससे? क्यूमैक्स और क्यूसेक्स से। क्यूबिक फुट प्रति सेकंड क्या हो गया क्यूसेक्स और क्यूबिक मीटर प्रति सेकंड क्या हो गया क्यूमैक्स। अब देखिए नदियों की बात करते हैं एक बार फिर से। फरक्का में गंगा की बात करते हैं, उसका कितना माप है? पिचपन सौ तो सबसे ज़्यादा है और तेरह सौ क्या है? सबसे कम। मतलब सबसे ज़्यादा तेज बहाव से बहती है तो वो तो क्या है पिचपन सौ अपन बोलें तो क्यूबिक फुट प्रति सेकंड और तेरह सौ क्यूबिक मीटर प्रति सेकंड। ठीक है, सेम ये नर्मदा का क्या है तेईस सौ और तेईस सौ क्यूबिक फुट प्रति सेकंड, पंद्रह क्यूबिक मीटर प्रति सेकंड, सेम ये। ठीक है, अगर हम क्यू सेक्स में ले रहे हैं तो इसी में है दोनों, और अगर इसमें ले रहे हैं तो इसके अंदर माप और बढ़ जाएगा। तो ये दोनों माप किसमें है? क्यू क्यूबिक फुट प्रति सेकंड में। अब देखिए इनका बहाव देखिए, गंगा क्या है? बारहमासी नदी है, कब ठंड में और ज़्यादा बहाव हो जाएगा इसका। ठीक है, तो मतलब जनवरी के आसपास इसका ज़्यादा बहाव हो जाएगा और अगस्त के नियर अबाउट आते आते कम हो जाएगा। ठीक है, यही है, जनवरी से जून की, जून तक क्या होगा, बहुत ज़्यादा हो जाएगा। फिर नर्मदा की बात करें तो नर्मदा का अगस्त में बहाव तेज होगा, अगस्त में। ठीक है, फिर अक्टूबर सितंबर में वापस गिरावट आ जाएगी, इसमें सबसे तेज हो जाएगा। ठीक है, और इसमें वापस गिरावट आ जाएगी। और गोदावरी में भी ऐसा सही है, जुलाई अगस्त में ज़्यादा होगा। क्या? जुलाई अगस्त में, क्योंकि ये नदियाँ किस पे डिपेंड करती हैं? मानसून पे डिपेंड करती हैं। जब मानसून यहाँ आएगा तो और तेज़ हो जाएगा। हिमालय की नदी है तो क्या वर्षण प्लस क्या बर्फ़ के जमने से वहाँ प्रवाह तेज रहता ही है। ठीक है, लेकिन वर्षा ऋतु में यहाँ होता है अगस्त और जुलाई अगस्त में बहुत ज़्यादा होता है यहाँ पे प्रवाह है। तो बत्तीस सौ पचास क्यूसेक्स, तेईस सौ पंद्रह क्यूसेक्स, पचपन सौ, तेरह सौ क्यूसेक्स। अब बात करते हैं हिमालय और प्रायद्वीप के नदियों की, थोड़ी सी डिफरेंस देख लेते हैं। ये हिमालय की और ये प्रायद्वीप की। ठीक है, देखिए उद्गम स्थल हिमालय की है तो हिमालय से या हिमवर्षण से कह सकते हैं, हिम वर्षण से। ठीक है, अब देखिए प्रायद्वीप की है तो पठार से होगी, मैदान से हो जाएगी। ठीक है, प्रायद्वीपीय पठार या मैदान से हो जाएगी। प्रवाह प्रवृत्ति क्या है? कैसा प्रवाह होता है इनका? अपवाह के प्रकार, नदी की प्रकृति, जल ग्रहण, नदी आयु। देखिए प्रवाह प्रवृत्ति क्या है इस नदी की? एक तो बारहमासी बहती है, जैसा कि मैंने बताया वर्ष किससे? बारहमासी, ये जान लीजिए, बारहमासी, और ये वर्षा पे आधारित है। ठीक है, अब अपवाह के प्रकार उबड़ खाबड़ है, है ना, तो क्या पूर्ववर्ती और अनुवर्ती मैदान में, पूर्ववर्ती अनुवर्ती मैदान में, अनुवर्ती मैदान में। और यहाँ देखिए अरीय प्रकार हो जाएगा, अरीय अध्यारोपित, अरीय आयताकार, आयताकार, और क्या है, अध्यारोपित भी है, अध्यारोपित। ठीक है, ये इसके प्रकार हो जाएंगे। और नदी की प्रकृति क्या है, पर्वतों से गुजरेगी, उबड़ खाबड़ जगह से। ठीक है, तो वैसे ही टेढ़ी मेढ़ी उबड़ खाबड़ जगह से आएगी। और ये समतल प्राय मैदान में होती है, या सुनो सुनियोजित घाटियाँ, इनका मार्ग क्या होता है, निश्चित होता है, घाटियाँ मार्ग निश्चित होता है। ठीक है, फिर बात करते हैं जल ग्रहण की। तो ये क्या है इनका, इनकी द्रोणियाँ क्या है, बड़ी बड़ी, बहुत बड़ी द्रोणियों से जल लेती है, और इनका छोटी द्रोणियों से। और जैसा कि पता है कि जो प्रायद्वीप की नदियाँ वो क्या है, बूढ़ी है, प्रौढ़ावस्था की है। ठीक है, प्रौढ़ावस्था की। और जो ये नदियाँ हैं वो क्या है, नवीन जल ग्रहण कर रही है, तो युवावस्था की नदियाँ कह सकते हैं इनको। ठीक है, तो ये इनका डिफरेंस हो गया, पूर्ववर्ती अनुवर्ती है, अरिया आयतक, आयताकार, और और तो कुछ नहीं है बचा इस चैप्टर में। नदियों का प्रदूषण कैसे हो रहा है, नदी जल उपयोग से संबंधित, और कुछ जो बीच में आए थे जैसे नमामि गंगे नर्मदे, ऐसे नमामि देवे देव नर्मदे ऐसे ऐसा करके कुछ आया था, वो किस पा किस पे चला है, नर्मदा नदी पे चला है। ऐसे और भी बहुत सारी परियोजनाएं हैं, वो हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे, उसके अंदर देखेंगे। जो भी इनके बीच में आए हैं वो सारे एक अलग से वीडियो में देखेंगे। तो I hope ये सब आपको समझ में आया होगा। इनके अगर डिफरेंस करने हो तो सीधी सी बात है, उद्गम कहाँ से, हिमालय से होता है, हिमवर्षण से होता है, हिमवर्ष से मान लीजिए ये कह दिएगा। और प्रायद्वीपीय कहाँ है, प्रायद्वीप का जो पठार है, बीच का जो मैदान है, वहाँ से होता है।
प्रवाह है, प्रवृत्ति क्या है? जैसे कि मैंने बताया कि बर्फ़ पिघलेगी तो नदियों में प्रवाह है, तेज होगा, तेज प्रवाह वाली नदियां हैं हिमालय की। और ये क्या है, जैसे हिमालय की नदी कोशी हो गई, मार्ग परिवर्तन करती है बहुत ज़्यादा, ठीक है, इसमें मार्ग निश्चित होता है, ये मैंने बता दिया, ठीक है, मार्ग परिवर्तन के लिए जानी जाती है। जैसे कोशी हो गई, बिहार का शोक बोलते हैं इसको, बिहार का शोक। और एक दामोदर हो गई, ये कहाँ का, वेस्ट बंगाल का शोक, ठीक है, शोक रिवर, शोक रिवर। और पूर्ववर्ती अनुवर्ती है ही, ऊपर नदियों की प्रकृति कैसी है, पहाड़ों से बहेगी, उबड़ खाबड़ यूं यूं चलती रहेगी। और ये क्या है, समतल सुनियोजित अपना मार्ग बना लेगी, इनका कोई मार्ग निश्चित नहीं होता, कभी कहीं भी जा सकती है। ये दो उनका खास उदाहरण है। ब्रह्मपुत्र नदी भी जो क्या है, अपने मार्ग परिवर्तन के कारण प्रसिद्ध है। इनका जल द्रोणी, जल संभर और वो मैंने बताए थे आपको, जो बड़ा लेगी वो जल ग्रहण क्षेत्र और जो छोटा लेगी वो जल संभर कहलाते हैं। नदी की आयु युवावस्था और प्रौढ़ावस्था। हाँ, अपना अपना जो टॉपिक है अपवाह तंत्र, तंत्र आज फिनिश होता है। अब देखिए नदियाँ प्रदूषित कैसे हो रही है, कारखाने के कारण प्रदूषित होती है क्योंकि उसके अंदर कचरा डाल देते हैं, उड़ेल देते हैं, बांध वगैरह बनाते हैं तो उसके अंदर वो कचरा गिर जाता है, इस कारण उनके क्या कर रहे हैं, प्रदूषित कर रहे हैं नदियों को। अभी रिसेंटली कोरोना में देखा था कि कितनी लाशें गंगा नदी में बहा दी गई थी, किनारे पे कितनी लाशें थी जिनका कोई पता ही नहीं था वो आई कहाँ से, है ना, कुत्ते खा रहे हैं, कुत्ते खींच खींच के ला रहे हैं। तो इस तरीके से लोग अभी इनको बहुत प्रदूषित कर रहे हैं, तो हानिकारक तो है ही, सभी जानते हैं। Thank you for watching my video, please share it more. I also need that you all increase my courage. Thank you.